RD Sharma solution है ये Class 12 Chapter 19, एक्सरसाइज है 19.19 Indefinite Integrals 2x minus three divided by x square plus six x plus thirteen. क्योंकि हम तीन क्वेश्चन कर चुके हैं इसलिए आपको अंदाजा लग गया है कि सबसे पहले हम ये जो टू एक्स माइनस थ्री जो कि आप न्यूमरेटर में देख रहे हैं, इसको हम डिनोमिनेटर के डिफ्रेंसिएशन के रिस्पेक्ट में या उसके संदर्भ में हम दिखा सकें या रिप्रेजेंट कर सकें। तो हम क्या करेंगे, एक कांस्टेंट यहां लगाते हैं, डिफ्रेंसिएशन करते हैं डी बाई डी एक्स किसका, जो कि डिनोमिनेटर है। ये आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये चीज हम आगे भी यूज करेंगे इसी क्वेश्चन में। कहने का मतलब कि ये ए है, ये डिफ्रेंसिएशन क्या होगा टू एक्स प्लस सिक्स, तो इसकी आवश्यकता हमें दोबारा पड़ेगी, हम डायरेक्ट यूज करेंगे, प्लस बी बराबर two x minus three. Similar term का कॉन्सेप्ट तो आपको पता होगा, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये हो गया आपका two a x plus six a plus b. और अब हम इसको इक्वेट करेंगे similar terms, two x two a x के बराबर है, यानी कि टू एक्स बराबर टू ए एक्स हो गया ये। तो इससे हमें क्या मिला, ए, ये कैंसिल हो गया, टू कैंसिल हो गया, ए बराबर वन आ गया। अब ए बराबर वन को हम इसमें रख देंगे क्योंकि अब सिक्स ए प्लस बी को अगर हम इक्वेट करें बाएं हाथ से तो ये नेगेटिव थ्री है। अब ए तो हमारा वन आ गया, तो सिक्स प्लस बी बराबर हो गया माइनस थ्री, बी हो गया आपका माइनस थ्री माइनस सिक्स यानी कि माइनस नाइन आपके पास आ गया। तो ए और बी की वैल्यू आ गई। ये जो इक्वेशन नंबर वन है इसमें इसे रख देते हैं और इसमें रखते ही आप देखेंगे, इसको मैं रख रहा हूं ए की जगह वन यानी कि टू एक्स प्लस थ्री हो गया, ये two x two x plus six हो गया, बी की जगह हो गया माइनस नाइन। लेकिन ये तो न्यूमरेटर है और न्यूमरेटर के नीचे ये डिनोमिनेटर है, तो डिनोमिनेटर को थोड़ा अलग कर दिया जाए, यानी यहां पर x square plus six x plus thirteen कर दिया जाए, यहां पर भी x square plus six x plus thirteen कर दिया जाए। क्योंकि हम इसका इंटीग्रेशन करना चाह रहे हैं तो इंटीग्रेशन साइन लगा देते हैं, ठीक है साहब, या डी एक्स लगा देते हैं या डी एक्स लगा देते हैं। तो हमने इसको, ये जो ओरिजिनल इंटीग्रेशन था उसको चेंज किया इस तरीके के कि हम इन दोनों का इंटीग्रेशन कर सकें। अब आप देखिएगा जैसे हम ये I one और आई टू कह रहे हैं, इतने आसानी से इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा जो आप इसका करने में असक्षम थे। I one लेते हैं सबसे पहले, I one क्या है आपके पास, क्योंकि आप समझ चुके हैं इसलिए मैं डायरेक्ट कर देता हूं, x square plus six x plus thirteen, इसको हम टी रखना चाहेंगे। X square plus six x plus thirteen अगर हमने लिया तो d t by d x करते ही क्या आया आपका, ये हो गया टू एक्स प्लस सिक्स, यानी डी टी हो गया two x plus six into d x. ये हम ऑलरेडी डिफ्रेंसिएशन कर चुके थे इसलिए मैंने कहा था हम इसे रीयूज करेंगे। तो जो न्यूमरेटर है two x plus six d x वो तो यहां मिल गया हमें, यहां पर डी टी रख दीजिए, इंटीग्रेशन, डिनोमिनेटर आपने टी ले रखा है तो टी हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन तो डायरेक्ट है आपके पास, log modulus of t plus constant of integration c one मान लेते हैं। इसका फाइनल आंसर लिख देते हैं, लॉग मॉडुलस करिए, ये क्या आएगा x square plus six x plus thirteen plus c one. ये पहला आपका इंटीग्रेशन, ये I one आ चुका है, यहाँ खत्म कर देते हैं।
अब आई टू पे चलते हैं। आई टू क्या कहता है? आई टू कहता है कि हम डिनोमिनेटर में है, कांस्टेंट की कोई बात नहीं है, नाइन नाइन यहां भी कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। X square plus six x plus thirteen है, इसको हमको परफेक्ट स्क्वायर बनाना पड़ेगा। परफेक्ट स्क्वायर बनाने का तरीका यह है कि आप इस सिक्स को लीजिए, इसको कर दीजिए आधा, क्या बना थ्री, इसको कर दीजिए स्क्वायर, और जो चीज आएगी उसको ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, परफेक्ट स्क्वायर अपने आप निकल के आ जाएगा। तो x square plus six x plus thirteen, इसमें हम क्या जोड़ेंगे घटाएंगे, थ्री स्क्वायर थ्री स्क्वायर, तो प्लस थ्री स्क्वायर कर देते हैं और माइनस थ्री स्क्वायर कर देते हैं। तो a square plus b square plus two a b, ये क्या हुआ, एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर। अब क्या बचा, thirteen minus nine, thirteen minus nine होता है ये फोर, फोर को हम लिख सकते हैं टू स्क्वायर, तो ये x square plus a square का बन गया। यानी कि अगर मैं इंटीग्रेशन लिखना चाहूं, नाइन को बाद में डील करते हैं, dx divided by, इसको हम लिख देते हैं x प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस टू का होल स्क्वायर। तो आपको कहां बताऊं मैं, यहां बताते हैं, integration of dx by x square plus a square क्या होगा जनाब, ये होगा one by a tan inverse x by a. ये आपका फॉर्मूला होता है जो कि हम इस्तेमाल करने वाले हैं। कर लें इसको इस्तेमाल, वन बाई टू ए यानी one by one by a, sorry one by a, यहाँ टू टू ए तो नहीं लिख दिया मैंने, हाँ वन बाई ए है, वन बाई टू। और आपको याद होगा नाइन भी था इसके सामने, तो नाइन भी दर्ज कर देते हैं यहाँ पे, नाइन, नाइन बाई टू। और अब लगा दीजिए आप tan inverse x by x plus three, a क्या है टू, ये भी आ गया, इसके साथ constant of integration c two लगा देते हैं। अब हम I one, ये जो I one है और आई टू इसको जोड़ेंगे, तो आई क्या होगा, I one plus, यहां पर I one minus I two है, I one minus I two है। I one क्या है आपका, ये आया लॉग, मॉडुलस में आया x square plus six x plus thirteen minus nine by two, और इसके साथ क्या है नीचे लिख रहा हूं मैं, ये इस संख्या में यहां लिख रहा हूं, एक्सप्रेशन है बेसिकली ये, x plus three divided by two और c one plus c two, इसको हम ऐसे लिख देंगे, इन दोनों को जोड़ के हम एक c बना देंगे कैपिटल C, और वो इसके साथ जोड़ देंगे, ये आपका फाइनल आंसर बन गया। तो ये इस तरीके से किया जाएगा। अब बाकी जो क्वेश्चंस हैं उनका भी तरीका ऑलमोस्ट सिमिलर है, जैसे ये क्वेश्चन है, अब मैं इसको आगे बढ़ाता हूं क्योंकि ये आपके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। बाकी क्वेश्चंस जो है वो इसी तरीके से, क्योंकि इसमें नया फॉर्मूला भी नहीं लग रहा है, तो नया फॉर्मूला अगर लगता तो मैं आपको ज़रूर ये बताता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्योंकि मैं इसका रेफरेंस दिखा रहा हूं आपको इसीलिए। अच्छा जी, ये क्वेश्चन है थोड़ा सा अलग दिख सकता है आपको, करना वही है, ध्यान रखिएगा, इसमें कुछ अलग नहीं है, बट क्योंकि थोड़ा सा अलग दिख रहा है तो हम, मैंने हमेशा कोशिश की है कि जो थोड़े अलग क्वेश्चन लग रहे हो उनको मैं ज़रूर बताऊं आपको। जो सिमिलर है वो दो चार बता के फिर बाकी आपके ऊपर मुझे मुझे पूरा विश्वास है कि आप उसे समझ जाते हैं। यहाँ पर आते हैं, करना कॉन्सेप्ट वही है, न्यूमरेटर लीजिए, बराबर कीजिए ए इंटू किसका करेंगे, डी बाई डी एक्स, किसका, डिनोमिनेटर का, क्या है two plus x minus x square, और फिर कांस्टेंट एक और जोड़ दीजिए। इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, इसका डिफ्रेंसिएशन ये तो टू जीरो हो गया, एक्स का वन होगा और ये minus two x, one minus two x आ गया, तो टू एक्स आपका हो गया ए और minus one minus two x हो गया ये, और ये आपका प्लस बी हो गया। तो इससे क्या फायदा हुआ, टू एक्स बराबर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं a minus two a x plus b. हम क्या करेंगे, ये इसको अगर मैं बराबर करूं तो ये a प्लस बी हो गया और ये हो गया माइनस टू एक्स। बराबर का मतलब मैं कांस्टेंट टर्म्स के हिसाब से इक्वेट करूंगा। तो टू ए एक्स बराबर टू एक्स, टू एक्स है तो टू ए एक्स बराबर हमारा टू एक्स आ रहा है माइनस में, देखिए माइनस है, तो एक इक्वेशन तो ये बन गई। दूसरी इक्वेशन क्या है, ए प्लस बी, यहाँ आपको कोई कांस्टेंट टर्म दिख रहा है नहीं है, तो आप इसको जीरो कर दीजिए। यहाँ से क्या मिलेगा, two x two x cancel, two x two x cancel, a बराबर माइनस वन मिल गया आपको। यहाँ से यहाँ रख दीजिए माइनस वन प्लस बी बराबर जीरो, यानी कि बी आपका वन होना चाहिए। तो ये जो इक्वेशन बनी है इसको मैं अलग अलग करके लिख दे रहा हूँ। ये जो इक्वेशन वन है इसमें डाल रहा हूँ, ये वाले में ए की जगह हम क्या रखेंगे, माइनस वन, तो minus one, one minus two x, one minus two x लिख देते हैं। बी क्या है आपका वन, क्योंकि ये टू एक्स ही है तो यहाँ टू एक्स, ये टू एक्स को रिप्रेजेंट कर दिया हमने। इसको आप करके भी देख लीजिएगा, अगर आप इसको कंप्यूट करेंगे तो आपका टू एक्स ही आएगा। डिनोमिनेटर में मैं जरा अलग कर दे रहा हूं क्योंकि एक स्टेप बचाऊंगा मैं। यहाँ पर two plus x minus x square, आपको बचाना नहीं है, आपको लिखना है प्रॉपर, ध्यान रखिएगा। Two plus x minus x square. अब इंटीग्रेशन इसका, इसका इंटीग्रेशन यानी कि हम एक्चुअल इंटीग्रेशन ये देख रहे हैं, ये हमारे पास I one है, ये हमारे पास आई टू है, तो हमें इसका इंटीग्रेशन करना है जी। ऑलराइट, तो पहले I one ले लेते हैं। I one तो सीधा आ जाएगा आपके पास, क्यों? क्योंकि आप t रखेंगे two plus x minus x square, यहां तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो d t by d x क्या आएगा, डिफ्रेंसिएशन आप ऑलरेडी कर चुके हो, वन माइनस टू एक्स, इस डी एक्स को हम यहां ले जाते हैं, तो आपका one minus two x into d x आया। तो देखिए आप जैसे ही आपने इसको t रखा, ये आपका d, डी टी बन गया। लेकिन एक चीज और है इसमें, ये नेगेटिव संख्या है तो नेगेटिव बाहर कर देते हैं, ये नेगेटिव बाहर कर देते हैं। और वन माइनस टू एक्स, देखिए माइनस को बाद में डील करेंगे। आप जैसे ही इसको आप t आपने लिया, ये इसको t लिया ना, यानी कि डिनोमिनेटर को t लिया, तो ऊपर वाला dt आ गया वन माइनस टू एक्स, ये वाला dt आ गया, ये dt हो गया। इसका मतलब ये आपको बनेगा log modulus of t plus constant of integration. तो log माइनस बाहर है, मॉडुलस में लीजिए, t की जगह आप ये रख दीजिए जो आपने लिखा था two plus x minus x square और plus constant of integration c one. I one हो चुका है, आई टू की बारी है, आई टू की बारी है ये two plus x minus x square. इसमें थोड़ा सा एक, एक एफर्ट लग सकता है, वो ये है कि आपको ये इसको ऐसे लिखना पड़ेगा, पहले माइनस एक्स स्क्वायर लिखिए, फिर प्लस एक्स लिखिए और फिर इसमें प्लस टू कर दीजिए। यानी मैंने इसको रीअरेंज किया है, लेकिन इसका आपको परफेक्ट स्क्वायर बनाना है। परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनेगा, आपको माइनस बाहर लेना होगा, यानी कि अब हम माइनस बाहर लेंगे इसमें, तो ये माइनस बाहर जैसे लिया तो ये एक्स स्क्वायर हो गया, ये जो माइनस है मैंने बाहर लिया, एक्स स्क्वायर हो गया, बाकी अंदर की चीजें नेगेटिव में आ जाएगी आपकी। तो आपको इस, इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, तो यहां बना दूं ऊपर। बनाने से पहले देखिएगा इसका कोएफिशिएंट है वन, तो वन को हाफ करिए, इसको स्क्वायर करिए, ऐड सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो माइनस बाद में डील करेंगे तो माइनस हम लेके चलेंगे अभी, लेकिन यहां पर x square minus x minus two का क्या करेंगे, x square minus x minus two, अब इसमें plus one by two whole square करेंगे और माइनस वन बाई टू का होल स्क्वायर करेंगे, तो a square plus b square minus two a b यानी एक्स माइनस हाफ का होल स्क्वायर हो गया। अब क्या बचा, माइनस टू और minus half whole square. Minus two और माइनस हाफ होल स्क्वायर का मतलब क्या है, यहाँ कर दूं, minus two minus one by four, तो ये हो गया फोर टू एट, इसको अगर माइनस बाहर ले ले तो प्लस होगा ये, फोर टू eight, eight plus one by four यानी कि नाइन बाय फोर। इसको हम लिख सकते हैं three square by two square, three by two whole square, है ना। तो अब बना क्या यहाँ पर एक्स माइनस हाफ का होल स्क्वायर, और यहाँ पर हम कर देंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा इस जगह पे आपका माइनस आएगा, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया हमने इसमें यहाँ माइनस लिया है, ये यहाँ जब हमने किया ना तो ये माइनस मैंने बाहर ले लिया था, तो माइनस आपका हो गया थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। तो इंटीग्रेशन कैसा बना आपका, इंटीग्रेशन बना, ऊपर तो खैर डी एक्स ही है, यहाँ पर कोई कांस्टेंट टर्म भी नहीं है, डिनोमिनेटर में आपका आ गया एक्स माइनस हाफ का होल स्क्वायर, माइनस है यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, ये आपने यहाँ पर मैंने कहा था माइनस लेना, तो माइनस मतलब यहाँ माइनस आ चुका है। अब x माइनस हाफ का होल स्क्वायर और यहाँ हो गया माइनस थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। अब x square minus a square का फॉर्मूला तो मैंने आपको बता दिया था, तो हम सीधा यही कर लेते हैं, one by two into a यानी कि थ्री बाई टू लॉग लीजिए modulus x minus a by x plus a, तो x minus half minus three by two और x minus half plus three by two, इसको बंद कर दीजिए, सी टू कर दीजिए इसको, ये कैंसिल हो गया, वन बाई थ्री आ गया, और ये इसको हम थोड़ा अलग से कर लेते हैं, हाफ प्लस थ्री बाई टू, ये फोर बाई टू यानी कि टू, ये क्या हो गया three by two minus half यानी कि टू बाई टू यानी कि वन, तो यहाँ टू आएगा ऊपर और नीचे वन आएगा माइनस में, ये देखिए ऊपर मैं लिख देता हूँ इसको, ये हो गया x माइनस टू और नीचे आ गया x प्लस वन, इसको बंद कर दीजिए, plus constant of integration c two. ठीक है जी, अब जोड़ दें दोनों को, मैं I one और आई टू को जोड़ने की यहाँ पर अगला स्टेप में कोशिश करता हूँ। तो आई क्या आ गया, फाइनल आंसर लिख रहा हूँ, आपको मैंने बताया था यहाँ माइनस है, याद है आपको ये माइनस बताया था, तो माइनस लिखेंगे पहले और बाकी जो आया वो यहाँ लिख देंगे, तो minus log log two plus x minus x square, constant of integration बाद में जोड़ते हैं। दूसरा टर्म यहाँ लिख रहा हूँ, ये वाला जो आया हमारा वो हो गया आपका वन बाई थ्री, और क्योंकि ये माइनस यहाँ है और इसके बीच में माइनस है तो माइनस माइनस मिलके प्लस हो गया, तो इसलिए प्लस कर दिया मैंने वन बाई थ्री लॉग, और ये वन प्लस एक्स, ये एक्स माइनस टू है। अच्छा एक और चीज कर सकते हैं, देखिए अगर इसको आप ये यहाँ पर जब ये वाला जो किया ना हमने, आपको बताया होगा यहाँ पर शुरुआत में मैंने कि यहाँ प्लस है, तो अभी ये माइनस माइनस प्लस नहीं हुआ, जो अभी बताया मैंने अपनी जो बातचीत है उसको चेंज कर रहा हूँ, यहाँ माइनस ही है, तो अगर इसको आप माइनस ही रखते हो, ठीक है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं बता देता हूँ, ये माइनस आपका आंसर क्या है वो प्लस में आएगा, लेकिन मैं इसको माइनस ही कर रहा हूं अभी, ये माइनस है ना, इसी से चलते हैं क्योंकि यहाँ तो आपका वैसे भी प्लस ही आ रहा है, ये प्लस है बीच में, तो माइनस आ रहा है, हम वही लिख देते हैं x minus two by x plus one plus constant of integration c one और सी टू को जोड़ दीजिए तो कैपिटल सी कर दीजिए इसको। लेकिन अगर इस माइनस को हटाना चाहते हैं, प्लस करना चाहते हैं, तो बस ये उलट जाएंगे, x प्लस वन ऊपर आएगा, x माइनस टू नीचे आएगा। अगर ये प्लस है तो ये बनेगा log x plus one by x minus two. भाई यही चीज है जो आपको फेरबदल मिलेगी, अदरवाइज बाकी सब सेम है। क्लियर है? ऐसे कर लेंगे। तो इसको देखिए कि ये कैसे किया जाएगा। थोड़ा माइनस प्लस में ध्यान रखिएगा, बाकी तो इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ है नहीं। थोड़ा ये नेगेटिव, इसमें सबसे बड़ी जो इस क्वेश्चन को करने में आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है वो नेगेटिव का है, बाकी और इसमें कुछ स्पेशल नहीं है। One minus three x by three x square plus four x plus two, यहाँ कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, ये आप आराम से कर लेंगे। तो ये मैं आपको इसका जो सोल्यूशन है या ये कहें कि इसका रेफरेंस है थोड़ा बहुत वो आपको दिखा देता हूँ ताकि आप आगे बढ़ सकें। करना वैसे ही है जैसे आपने सीखा है। इस क्वेश्चन में भी ऐसा कुछ नहीं है, इसका भी रेफरेंस मैं दिखा देता हूँ। अगर आपने मेरे तीन चार क्वेश्चन जो मैंने शुरुआत में कराए वो फॉलो किए हैं तो यहाँ पर फॉर्मूला भी नहीं चेंज हुआ। देखिए सारे क्वेश्चंस में फॉर्मूले भी नहीं चेंज हो रहे हैं। यहाँ पर आपका सीधा लॉग आता है, यहाँ पर x square minus a square या x square plus a square आता है, बस ये चीज़ है। अब देखिए ये थोड़ा सा अलग सवाल है, है ना, इसको हम जरूर करेंगे। और कैसे करेंगे, पहले हम इनको अलग कर देंगे, फिर इनको वो वैसे ही करेंगे जैसे हमने करना सीखा। A x cube plus b x, तो हम इसको अलग करते हैं। पहले इस आई को मैं अलग कर देता हूं। ए एक्स क्यूब यहां पर है, एक्स की power four plus c square, ये आपका एक संख्या हमने अलग कर दी, प्लस अब इसको हम बी एक्स के साथ ये नीचे कर रहे हैं, तो क्या आ गया आपका बी एक्स डिवाइडेड बाय, अब क्योंकि मैं जानता हूं एक्स की पावर फोर का डिफरेंशिएशन एक्स क्यूब आएगा, लेकिन यहां पर एक्स की पावर फोर का तो एक्स नहीं आएगा, तो हम क्या करेंगे, इसको एक्स की पावर फोर को हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो इस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर कर देते हैं और प्लस सी स्क्वायर करते हैं। ऑलराइट, ये आपका I one मान लेते हैं या आई टू मान लेते हैं। तो I one पहले हम निपटाते हैं, क्या होगा I one में, इसके लिए यहां लिखने से पहले मैं बता दूं, x की पावर फोर को आप ले लीजिए t, तो dt by D x आपका क्या बनेगा, ये होगा फोर एक्स क्यूब, यानी कि dt by four आपका एक्स क्यूब dx आ गया, ये तो ठीक है। तो ये जो एक्स क्यूब dx और ये बी एक्स dx है, एक्स क्यूब dx की जगह हम लिखेंगे dt by four, तो dt कर देते हैं यहाँ पे, फोर आएगा नीचे तो फोर नीचे ले लेते हैं, ए ऑलरेडी इसके साथ हो तो ए बाहर ले लेते हैं। अब क्या बना, एक्स की पावर फोर को तो आपने टी लिया तो टी हो गया, प्लस सी स्क्वायर, यहाँ तो कुछ भी नहीं करना है आपको, ये तो सीधा आप लॉग लगा दीजिए इसमें ए बाय फोर, ये कांस्टेंट है, इसको सी स्क्वायर को अगर आप कोई कांस्टेंट माने, मान लीजिए ए मान लेते हैं तो टी प्लस ए है, तो इसमें कुछ नहीं करना है आपको, लॉग करिए modulus of t plus c square कर दीजिए इसका, प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, यानी फाइनल में इसका रिजल्ट लिख देता हूँ a by four log t की जगह आप रखिए एक्स की पावर फोर, तो एक्स की power four x x raise four by c square plus c square plus constant of integration, ये आपका I one बनता है। अब हम आई टू की तरफ बढ़ते हैं। देखिए एक्स स्क्वायर को आप यहाँ पर टी लेंगे, क्यों? क्योंकि इसीलिए मैंने यहाँ पर एक्स की पावर फोर को एक्स स्क्वायर की पावर स्क्वायर किया। एक्स स्क्वायर को जैसे ही आप टी लेंगे तो dt by D x क्या बनेगा आपका, ये बनेगा टू एक्स। तो dt by two आपका हो गया एक्स डी एक्स। ये एक्स डी एक्स हमें मिल चुका है, इसकी जगह हम क्या रख रहे हैं dt by two, तो dt by two, लेकिन बी ऑलरेडी है तो यहाँ पर बी कर दीजिए। और ये जो आपने लिया है एक्स स्क्वायर के होल स्क्वायर, एक्स स्क्वायर आपने टी लिया तो ये टी स्क्वायर हो गया, ये टी है तो ये टी स्क्वायर हो गया ना, प्लस सी स्क्वायर। अब ये बन गया formula x square plus a square का। X square plus x square plus a square का क्या होता है, अब इसमें आप टी, आप बोलेंगे कि भाई x square plus a square का फॉर्मूला है, डायरेक्ट लगा दीजिए one by a tan inverse x by a, ये तो होगा, और तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें, है ना। तो इसका हम फॉर्मूला डायरेक्ट लगाएंगे, ये हो गया b by two one by a, यानी कि ये ऐसा बता रहा हूं मैं, integration d x by x square plus a square, ये बनेगा one by a tan inverse x by a. तो यहां पर हम एक्स को लेंगे टी और सी को रखेंगे, जो ए है उसको रखेंगे सी। तो यही फॉर्मूला में एक्स की जगह आप तब्दील कर दीजिए टी, ए की जगह कर दीजिए सी, यही करना है। तो वन बाय ए यानी कि one by c tan inverse x by a यानी कि tan inverse t by a यानी कि सी। तो आपका क्या हुआ, ये टी आपने एक्स स्क्वायर ले रखा था तो ये हो गया b by two c tan inverse t की जगह एक्स स्क्वायर कर दीजिए, x square by c plus constant of integration. अब दोनों को जोड़ दिया जाए तो मैं क्या करता हूं, यहीं पे जोड़ देता हूं। देखिए ये मैं ये I one मिला था हमें, इस आई टू को इसके साथ जोड़ रहा हूं, प्लस आई टू कर दीजिए, फाइनल आंसर यहीं बता देंगे। इस सी को, सी वन को जरा सा हटा रहा हूं मैं, क्योंकि C one plus C two को हम फाइनल सी कर देंगे। इसको यहां जोड़ दीजिए, b by two c tan inverse x square by c plus c two और सी वन को जोड़ के कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन कर दीजिए। तो ये जो आप देख रहे हैं यही इसका फाइनल आंसर हो गया। ठीक है, मैं इसका थोड़ा सा हिंट आपको जरूर दे दूंगा, क्योंकि हर क्वेश्चन को करने के तरीके अलग होते हैं, वो तरीका आप यहाँ देख लीजिए। थोड़ा सा यहाँ पर I one I to में थोड़ी आपको और मेहनत करनी पड़ेगी, और वो ये जो तरीका है ये भी आप अपना सकते हैं, और जो मैंने आपको बताया वो भी अपना सकते हैं, दोनों एक ही सरीखे आपके उत्तर आएंगे। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है और इसकी विशेष चर्चा या इसका डिस्कशन बनता है, वो हम करेंगे अगली बार। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।